आयरन और विटामिन से भरपूर अनार शरीर में खून की कमी तो दूर करता ही है, साथ में ये इम्यूनिटी को बढ़ाता है, इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है। इसलिए हमें किसी न किसी रूप में अनार का सेवन ज़रूर करना चाहिए। तो अभी तक आप क्या करते होंगे, अनार के सीधे दाने खाते होंगे छील करके या फिर अनार का जूस पीते होंगे। तो क्यों ना आज अनार की बहुत ही सुपर टेस्टी मिठाई बनाई जाए, जिसे बड़े तो क्या बच्चे भी मांग मांग कर खाएँगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस मिठाई को बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे अनार। तो यहाँ पर मैं सिर्फ दो अनार से यह मिठाई बनाने वाली हूँ। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से ज़्यादा अनार ले सकते हैं। बस ध्यान ये देना है कि कोशिश करनी है अनार के जो दाने हों बढ़िया लाल रंग के हों, तो इससे हमारी जो मिठाई का कलर है वो बहुत ही बढ़िया आएगा, बिल्कुल नेचुरल तरीके से। तो चलिए सबसे पहले इन अनार को हम छील करके इनके दाने अलग कर लेते हैं। तो अनार को हमने छील लिया है, आप देख सकते हैं दाने भी बढ़िया लाल रंग के हैं। अब हम क्या करेंगे, इन अनार के दानों का निकालेंगे जूस। जूस निकालने के लिए वैसे तो हमें जूसर चाहिए, तो आपके पास जो भी जूसर हो, तो ये मेरे पास मिनी हैंड जूसर है या आपके पास बड़ा वाला हो, इलेक्ट्रिक हो, आप उससे जूस निकाल सकते हैं। अब मान के चलिए जूसर नहीं है कोई सा भी, तब हम क्या करें, तो आज मैं आपको वही बताऊंगी, क्योंकि बहुत से लोगों के पास जूसर नहीं होगा, तब आप इसको कैसे बनाएंगे। यहाँ पर हमने लिया है मिक्सी का जार और जार में हम डालेंगे अनार के दाने। अब हम इसका करेंगे ढक्कन बंद और इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। हमने अनार के दानों को अच्छे से पीस लिया है और आप देख सकते हैं किस तरह से अनार की प्यूरी बन करके तैयार हो गई है। ये देखिए कुछ इस तरह से इसकी प्यूरी बनी है। अब हम इसको छानेंगे। तो छानने के लिए हम यहाँ पर एक बड़ी वाली स्टेनर ले रहे हैं और इसमें हम अनार की प्यूरी को डालेंगे और एक स्पैचुला या फिर कोई स्पून ले लेंगे, उसकी हेल्प से इसको हम बढ़िया से छान लेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना सारा जूस नीचे निकलता जा रहा है और अनार का जो बीज वाला पोर्शन है ये सारा ऊपर छन्नी में रह गया है। तो ये जो पोर्शन है ना, इसको आप, मैं सजेस्ट करूंगी फेंकना नहीं चाहते हैं तो मत फेंकिएगा, आप इनको किसी प्लेट में फैला करके धूप में सुखा लीजिए और इसका पाउडर बना लीजिए। तो अनार दाना पाउडर बन करके तैयार हो जाएगा। कई तरह की रेसिपी में और कई तरह की बीमारियों में अनारदाना पाउडर का इस्तेमाल किया जाता है। तो लीजिए हमने पूरे ही अनार के दानों का जूस निकाल लिया है और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया इसका जूस बना है, जो कि हमने बिना जूसर के सीधे मिक्सी में बना लिया है। तो मैं आपको अलग बोल में निकाल के भी दिखाती हूँ कि कितना बढ़िया एकदम परफेक्ट जूस बना है। ऐसा नहीं है कि इसमें बीज वगैरह रह गए हों या कुछ अलग सा मोटा सा पार्ट रह गया हो। देखिए कितना बढ़िया परफेक्ट जूस बना है। तो जूस को हम साइड में रख देंगे।
अब यहाँ पर हमने एक बोल ले लिया है और इसमें हम डालेंगे लगभग चार से पाँच चम्मच चीनी। क्यों चीनी हम कम ही डालेंगे? क्योंकि जो अनार होता है वो भी मीठा होता है। तो बैलेंस करते हुए हम सिर्फ चार से पाँच चम्मच चीनी डालेंगे। ये मैंने लिया है कॉर्नफ्लोर या कॉर्न स्टार्च भी आप बोल सकते हैं इसको। ये बहुत ही आसानी से मार्केट में मिल जाता है, इस तरह के पैकेट में आपको मिल जाए। अगर बाई चांस आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है या नहीं मिल रहा है, तब आप यहाँ पर मैदा का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो हम तीन चम्मच यहाँ पर कॉर्नफ्लोर डालेंगे। कॉर्नफ्लोर को हम चीनी के साथ मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई कप के करीब पानी और इसका हम तैयार करेंगे बढ़िया सा घोल। तो इसको हम अच्छे से घोल लेते हैं। तो हमें जब तक घोलना है जब तक कि जो चीनी है ना वो अच्छे से पानी में डिज़ोल्व नहीं हो जाती है। कॉर्नफ्लोर चीनी का जो घोल है बनकर के बिल्कुल तैयार हो चुका है। तो चलिए चलते हैं अब हम गैस की तरफ इसको बनाने की प्रोसेस में। यहाँ पर हमने एक पैन ले लिया है। पैन की जगह आप कढ़ाई भी ले सकते हैं। और अब जो अनार का जूस है इसको हम पैन में ट्रांसफ़र कर देंगे। फ्लेम को हम बिल्कुल अभी लो ही रखेंगे। अब हमने जो घोल बना करके रखा हुआ था इस घोल को हम अनार में अच्छे से मिक्सअप करेंगे। तो घोल को डालने से पहले एक बार चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लें, क्योंकि जो कॉर्नफ्लोर होता है ना वो तले पर बहुत जल्दी बैठ जाता है। तो बस थोड़ा थोड़ा सा हम घोल डालते जाएंगे और एक हम स्पैचुला ले लेंगे या कोई विस्कर ले लेंगे, उसकी हेल्प से इसको मिक्स करते जाएंगे। इस स्टेज पर आपको फ्लेम को मीडियम कर लेना है और मीडियम फ्लेम पर इसे हमें लगातार चलाना है। फ्लेम हाई बिल्कुल भी ना करना, क्योंकि जो कॉर्नफ्लोर है ना इसकी वजह से फिर बहुत जल्दी थिकनेस आ जाएगी और आपकी जो मिठाई है उसमें कच्चापन लगेगा, अच्छी टेस्टी नहीं बनेगी। तो मीडियम फ्लेम पर हम इसको लगातार चलाएंगे। जैसे जैसे आप इसको पकाते जाएंगे इसका जो कलर है वो डार्क होता जाएगा और इसमें थिकनेस आना शुरू हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं मुझे लगभग दो मिनट हो चुके हैं इसको पकाते हुए। तो इसका जो टेक्सचर है आप देख सकते हैं काफ़ी इसका कलर चेंज हो गया है। अगर आप अनार के दाने ऐसे रहते हैं जिनका कलर अच्छा नहीं है तब आप यहाँ पर फूड कलर का इस्तेमाल करें। मैंने यहाँ पर कोई फूड कलर नहीं मिलाया है। तो इसमें हल्का सा गाढ़ापन आ गया है। तब हम इसमें मिला देंगे फ्लेवर के लिए काजू। तो काजू को हमने कद्दूकस कर लिया था, तो लगभग मैंने पाँच छः काजू लिए थे। चूँकि हम मिठाई बना रहे हैं तो फ्लेवर देने के लिए मैंने यहाँ पर इलायची पाउडर भी डाल दिया है। दोनों ही चीज़ें वैसे तो ऑप्शनल हैं, लेकिन मिठाई में फ्लेवर के लिए इनका इस्तेमाल हम कर रहे हैं। अगर आप नहीं करना चाहते तो कोई दिक्कत नहीं, स्किप कर सकते हैं। बस अब काजू को भी हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको लगातार हमें चलाते जाना है। धीरे धीरे ये और भी ज़्यादा गाढ़ा होता जाएगा और इसका कलर भी पहले से डार्क होता जाएगा। तो मुझे इसको पकाते पकाते लगभग चार मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं ये जो मिश्रण है काफ़ी गाढ़ा हो गया है। तो बस आखिरी में हमें इसमें एक चम्मच घी डाल देना है। घी से क्या होगा, बढ़िया शाइन रहेगी हमारी मिठाई में और टेस्ट भी बहुत अच्छा आ जाएगा। तो चलिए अभी हम इसको थोड़ा सा और पकाएंगे।
लगभग हमने इसको दो मिनट और पकाया और फाइनली आप देख सकते हैं जो मिश्रण है काफ़ी गाढ़ा हो गया है और बहुत बढ़िया इसमें शाइन आ गई है। अब ये बहुत अच्छे से पका या नहीं, इसको चेक करने के लिए क्या करेंगे, आप फ्लेम को बिल्कुल हाई कर देना और हाई फ्लेम पर देखना इसमें इस तरह से बड़े बड़े बबल्स बन रहे हैं या नहीं। अगर इस तरह से बड़े बड़े बबल्स आपको नज़र आ रहे हैं तो समझ लीजिए कि इसकी जो कंसिस्टेंसी है, जो थिकनेस है, बिल्कुल परफेक्ट है हमारी मिठाई को सेट करने के लिए। और दूसरा ये है कि ये पैन में बिल्कुल भी चिपक नहीं रही है। देखिए इसने पैन को छोड़ दिया है, सिमट करके अलग अलग हो रही है। तो बस ये भी आप चेक कर सकते हैं। तो बस गैस को हम बंद कर देंगे और तुरंत ही हमें दूसरा काम करना है। यहाँ पर मैंने कुछ अलग अलग तरह के बर्तन रखे हैं। मैंने इसलिए रखे हैं ताकि मैं बता सकूँ आपको। अगर आपके पास इस तरह से डिस्पोजल की कटोरियाँ हैं, आप ये ले सकते हैं। आपके पास अगर इस तरह से कप केक हैं तो ये भी आप ले सकते हैं मिठाई को सेट करने के लिए। कांच का कोई बर्तन, कटोरी हो या इस तरह से कुछ भी हो, वो भी ले सकते हैं। कुछ भी नहीं है तो स्टील की कटोरियाँ आप ले सकते हैं या फिर इस तरह से कोई केक का बर्तन हो या कोई भी ट्रे हो, वो भी आप ले सकते हैं। बर्तन कोई भी लें, थोड़ा सा घी या तेल से ग्रीस कर लीजिएगा और बस अब हम इस मिठाई के मिक्सचर को गरम-गरम ही बर्तन में ट्रांसफ़र करेंगे। इस चीज़ का याद रखिए, जैसे ही ये हल्का ठंडा होता है ना, तुरंत ही सेट होना शुरू हो जाता है, तो पैन में ही ये सेट हो जाएगी, इसलिए आपको गरम-गरम ही डालना है। और बस इसको हल्का सा टैप कर देना है। तो इसी तरह से मैं दो कटोरियों में इस मिठाई के मिश्रण को सेट कर लेती हूँ। थोड़ा सा मिश्रण और बचा था, एक और बन जाती, बट मेरे बच्चों ने ले लिया ऐसे ही खाने के लिए। तो मैं ऊपर से इसको गार्निश कर देती हूँ पिस्ता से। आप ड्राई फ्रूट्स जो भी हों उससे गार्निश कर सकते हैं, नहीं करना चाहते तो मत करिएगा। और अब हम इसको सेट होने के लिए पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देंगे। आप फ्रिज में रखेंगे तो पाँच मिनट में ही सेट हो जाएगी। तो लगभग पंद्रह मिनट हो चुके हैं और जो हमारी मिठाई है बहुत अच्छे से सेट हो गई है। तो अब हम इसको डीमोल्ड करेंगे। डीमोल्ड करने के लिए उंगलियों की मदद से मिठाई के किनारे को हल्का हल्का सा हम अलग करेंगे या नाइफ की हेल्प भी ले सकते हैं। किसी प्लेट में रख करके हल्का सा टैप करेंगे। तो लीजिए, तैयार है अनार की सुपर टेस्टी और हेल्दी मिठाई। तो बस दूसरी मिठाई को भी हम डीमोल्ड कर लेते हैं। तो बहुत ही आसानी से ये डीमोल्ड हो जाती है और इसकी शाइन देख सकते हैं आप कितनी परफेक्ट बनी है। अब मिठाई तो हमारी रेडी है, आप इसको ऐसे ही सर्व कर सकते हैं, लेकिन हम इसमें थोड़ा सा स्पेशल कुछ करेंगे जिससे ये और भी ज़्यादा टेम्पटिंग लगेगी। ये लिया है मैंने डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल का बुरादा। आप सोचेंगे पिंक कलर का क्यों है, एक्चुअली मैंने केक बनाया था पिंक कलर की थीम का, तो उसमें मैंने इसमें थोड़ा सा फूड कलर मिला दिया था पिंक कलर का और इसको कलरफुल कर लिया था। तो आपके पास वाइट कलर का होगा डेसिकेटेड कोकोनट तो आप वो भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो बस इसको हम क्या करेंगे, इसके पिछले हिस्से से और इसकी जो किनारी है इसको हम डेसिकेटेड कोकोनट से बढ़िया से कोट कर लेंगे। इससे ये जो मिठाई है ना, ये और भी ज़्यादा टेम्पटिंग लगेगी। तो आप देख सकते हैं, अब देखने में और भी खूबसूरत लग रही है। इसके सेंटर में थोड़े से हम ग्रेटेड पिस्ता से गार्निश कर देते हैं। तो लीजिए, बिल्कुल तैयार है हमारी अनार की सुपर टेस्टी और हेल्दी मिठाई। देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रही है और यकीन मानिए फ्रेंड्स, खाने में और भी ज़्यादा बढ़िया है। तो चलिए अब मैं आपको कट करके भी दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी बढ़िया, एकदम मुँह में डालेंगे ना तो घुल जाएगी। तो आप इसको ज़रूर ट्राई करें। I hope आपको आज की अनार की मिठाई की रेसिपी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you.